नमस्कार दोस्तों, IndianMoney dot com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो मैं मानकर चल रहा हूं कि आप अपने ट्वेंटीज में हैं और आपको अपने थर्टीज तक पहुंचने से पहले करोड़पति बनने का एक ख्वाब होगा, एक आपके मन में चाहत होगी। लेकिन जब भी हम लोग इस तरह के आंकड़े को देखते हैं तो हमको लगता है कि यार ये पॉसिबल है क्या? मतलब एक तरफ तो एग्जाम्पल जैसे दिखते हैं हमें मार्क जुकरबर्ग जैसे, बिल गेट्स जैसे, जो लोग हमारे मतलब अपने ट्वेंटीज में या फिर अपने थर्टीज तक आते आते बिलियनियर मिलियनियर बन चुके हैं। वहीं दूसरी ओर हम लोग जब अपने आप को देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि यार हम लोग दस हजार रुपए, पंद्रह हजार रुपए, बीस हजार रुपए हद से हद की नौकरी कर रहे हैं, तो क्या इस तरह की लाइफस्टाइल या इस तरह की इनकम के साथ मैं करोड़पति तो क्या लखपति बनने का भी सपना देख सकता हूं क्या? वेल, इसका जवाब है आप बिल्कुल देख सकते हैं, क्योंकि सपने उन्हीं के सच होते हैं जो उन सपने को देखने की कुव्वत रखते हैं। और अगर मैं आपसे कहूं कि 37 की एज एक एवरेज एज है इस दुनिया में करोड़पति बनने की, तब आपका ये जो ख्वाब है ये थोड़ा और मजबूत हो जाता है और आपको डेफिनेटली लगेगा कि यार मैं थोड़ी सी और मेहनत करूंगा अपने ट्वेंटीज में तो यकीनन मैं भी करोड़पति बन सकता हूं। आज का वीडियो इसी उद्देश्य से हम बना रहे हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कुछ ऐसे सिंपल से टिप्स और ट्रिक्स जो कि डेफिनेटली आपके करोड़पति बनने के सपने को काफी हद तक पूरा करेंगे और थर्टीज नहीं तो कम से कम अपने 35 तक तो आप इस आंकड़े को टच कर लेंगे, इतना तो निश्चित है। अगर आप इस राज को जानना चाहते हो तो सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्लीज प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले हर एक अपडेट को देख पाएं। और चलिए अब बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं और आपको एक एक करके इसके बारे में बताते हैं। सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो ये है कि आपको फोकस करना है अर्निंग पर। मैं नहीं जानता हूं कि आप इस वक्त अपने लाइफ में क्या कर रहे हैं, क्या आप पढ़ाई कर रहे हैं या फिर आप एक गृहिणी हैं या फिर आप बेसिकली एक इस तरह की जॉब कर रहे हैं जो कि आपको पसंद नहीं है। आपको यहां पर कोशिश करनी है कि आप किस तरह से अपने इनकम का साधन को और बढ़ा सकते हैं, आप कमाने की जो आपका मेंटालिटी है, थॉट प्रोसेस है, उसको किस तरह से आप बढ़ा सकते हैं। हो सकता है कि आप एक स्टूडेंट हो तो आपने फ्री टाइम में कोशिश करिए कि आप अपने कॉलेज के या स्कूल के जूनियर्स को मतलब आप ट्यूशन दें। हो सकता है कि आप अपने वीकेंड्स में अगर आप एक जॉब करते हैं तो आप वीकेंड में कोई साइड हसल करें, कोई पार्ट टाइम जॉब करें, या फिर आपको लग रहा है कि यार मेरे अंदर ऐसी कोई स्किल नहीं है, कोई क्रिएटिव स्किल नहीं है जो कि मैं बेच के जिससे पैसे कमा सकूं, तो आप बहुत ही सिंपल से डेटा एंट्री वाले टाइप के जॉब कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे जॉब्स आ गए जहां पर आपको बस एक ऑडियो सुनना होता है और उसको टाइप करना होता है और आपको उसके बेसिस पर जितने पेजेस आपने टाइप किए हैं उतने आपको पैसे मिलते हैं। तो आप यहां से शुरुआत कर सकते हैं और आप बेसिकली कोशिश कर सकते हैं कि अपने अर्निंग्स को थोड़ा और बढ़ा सके और आपको बेसिकली आपका फोकस अर्निंग्स पर बढ़ाना यहां पर है। दूसरी जो चीज आपको करनी है वो ये है कि आपको अपने इनकम के सोर्सेस को बढ़ाना है। एक एवरेज मिलियनेयर के पास कम से कम सात सोर्सेज ऑफ इनकम होते हैं और उस तरह से ही वो मिलियनेयर बन जाता है। आज की तारीख में अगर आप विराट कोहली को ही देखें तो विराट कोहली सिर्फ एक लौते एक क्रिकेट के इनकम से या बीसीसीआई की सैलरी से पैसे नहीं कमा रहे। आज उनके पास एंडोर्समेंट से पैसे आते हैं, उनके इंस्टाग्राम से वो पैसे कमाते हैं, उनके बिजनेसेस चल रहे हैं, वो आईपीएल से पैसे कमाते हैं। तो इस तरह से आपके पास मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम होना चाहिए। विराट कोहली तो चलिए बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो गया, लेकिन आप, मैं आपके लेवल पर या मेरे लेवल पर बोलूं तो आप डेफिनेटली कोशिश कर सकते हैं कि आप कोई पार्ट टाइम जॉब करें। जिस तरह से मैंने अपने प्रीवियस एग्जाम्पल में आपको बताया कि आप कोशिश करें कि आप किस तरह से एक से ज्यादा सोर्सेज ऑफ इनकम रखें। अगर आपके घर में कोई पुश्तैनी प्रॉपर्टी है जो कि बहुत दिन से ऐसी पड़ी हुई है खाली, आप कोशिश करें कि आप उसको एक रेंट पर चढ़ा दें। अगर आपके मान लीजिए कि घर में थोड़े सरप्लस पैसे हैं जो कि आपको लग रहा है कि यार ये मतलब मेरी सेविंग्स हैं जो मैंने अभी तक पैसे जमा किए हैं, इसको मैं अगर कहीं पर निवेश करूं, इससे मैं इंटरेस्ट कमाऊं, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको बेसिकली अलग-अलग इनकम के सोर्सेस को जनरेट करना होगा ताकि आपके पास पैसिव सोर्सेज ऑफ इनकम रहे। यहां पर आपका उद्देश्य ये नहीं होना चाहिए कि मैं कितना पैसा ज्यादा कमा रहा हूं, यहां पर आपका फोकस होना चाहिए कि मैं कितना अपना कम से कम टाइम देकर ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा रहा हूं, क्योंकि आज की तारीख में ऑटोमेशन के जमाने में, टेक्नोलॉजी के जमाने में आपका फोकस ये होना चाहिए कि मैं कितना काम अपना दूसरों को आउटसोर्स कर दूं ताकि मैं अपना जो टाइम है उसको अपने क्रिएटिव पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करूं। मैं अपने टाइम को यूज कर सकता हूं कुछ नया बनाने के लिए, किसी नए इंसान से मिलने के लिए, किसी नए बिजनेस डील को क्रैक करने के लिए, हो सकता है कि किसी नई अपॉर्चुनिटी को खोजने के लिए। तो इस तरह से आपको सोचना चाहिए, तभी जाके आप करोड़पति बनने के थोड़े से करीब पहुंच पाएंगे। अब तीसरा जो चीज आपको करना है वो ये है कि आपको सेव करना है इन्वेस्ट करने के लिए। सेव आपको सिर्फ सेव करने के लिए नहीं करना है। अब देखिए, अगर आपने पहले और दूसरे पॉइंट्स को इंप्लीमेंट कर दिया तो डेफिनेटली आपके पास यहाँ पर सरप्लस पैसे आने लग जाएंगे, आपको दिखने लग जाएगा कि हाँ मेरे पास इनकम के सोर्सेज बढ़ गए हैं और मेरे पास अभी यहाँ पर थोड़े से ज्यादा पैसे आ गए हैं। तो यहाँ पर आप दो चीजें कर सकते हैं, या तो वो पैसों को, उस कैश को अपने घर के गुल्लक में रख के, अपने घर के अलमारी में रख के आप खुश हो सकते हैं, या फिर आप उस पैसे को निवेश कर सकते हैं किसी अच्छे से इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में और आप उससे पैसे कमा सकते हैं। बेसिकली आपका यहां पर पर्पस ये नहीं होना चाहिए कि मैं पैसा कमाऊं, आपको ये होना चाहिए कि मैं काम करके पैसा ना कमाऊं, बल्कि मैं पैसे से काम करवाऊं और उससे पैसा कमाऊं। तो आपको इस तरह की मेंटालिटी रखना चाहिए। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूं, इलॉन मस्क जब अपने शुरुआती दिनों में थे, जब अपने कॉलेज डेज में थे, तो जहां पर वो रेंट पर रहते थे, वो उस घर को वीकेंड्स में और फ्राइडे नाइट्स को उस घर को वो रेंट पर देते थे जहां पर उनके दोस्त आके पार्टी करते थे। तो इस तरह का काम डेफिनेटली आप इंडिया में नहीं कर सकते, स्पेशली अगर आपके ओनर आपके साथ रहते हैं तो। लेकिन ये बस एक एग्जाम्पल है आपको ये दिखाने का कि आपके पास रिसोर्सेज ना भी हो तब भी आपको अगर मिट्टी भी बेचना आता है तो ये भी एक बहुत जबरदस्त स्किल है जो कि आपको करोड़पति बना सकती है। चौथा जो चीज आपको करना है वो ये है कि अब जब आपके पास थोड़े से पैसे आने लग गए हैं तो आपको डेफिनेटली लगेगा कि यार मैं थोड़ा सा यंग ही तो हूं, थोड़ा सा मैं अच्छे कपड़े पहन लेता हूं, थोड़ा सा अच्छा फोन खरीद लेता हूं, ट्रिप्स पर जाता हूं। आपको लगेगा कि आपके दोस्त कितना घूम रहे हैं, कितना मस्ती कर रहे हैं और मैं क्या दिन रात मेहनत कर रहा हूं, बस खट रहा हूं, गधे की तरह काम कर रहा हूं। वेल, पांच साल बाद जब आपके दोस्त आपको मुड़कर देखेंगे तो डेफिनेटली वो मुड़कर आपको नहीं देखेंगे बल्कि आप उनको मुड़कर देखेंगे, क्योंकि आप उनसे बहुत आगे निकल चुके होंगे, क्योंकि आपने अपने शुरुआती दिनों में फ्रुगैलिटी को मेंटेन किया, आपने कंजूसी से मेंटेन किया अपने आप को, अपने खर्चों को कम रखते हुए अपने इनकम के सोर्सेस को बढ़ाया और शो ऑफ करने के चक्करलस में आप नहीं गए हैं। शो ऑफ करने का चक्करलस ये होता है कि मान लीजिए कि आपको एक बहुत ही महंगा सा फोन लेने का मन कर रहा है, आपको एक्सपेंसिव कपड़े खरीदने का मन कर रहा है, आपको लगेगा कि यार मेरे पास एक्सपेंसिव घड़ी होनी चाहिए। वेल, घड़ी अगर दो सौ रुपए की भी हो तब भी वो टाइम उतना ही दिखाती है जितनी एक बीस हजार रुपए की घड़ी दिखाती है। तो शुरुआत में आपका फोकस होना चाहिए कि मैं कितना से कितना अपना पैसा सेव करके उसको कहां से मैं इन्वेस्ट करूं। अच्छे अच्छे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस ढूंढकर आपको वहां पर पैसे लगाना चाहिए और पेशेंस रखना चाहिए, अपने आप पर बिलीव करना चाहिए। डेफिनेटली आपको भी अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे अपने उस इन्वेस्टमेंट से जो कि आपने अपने ट्वेंटीज में लगाए हैं, क्योंकि आपको कंपाउंडिंग का भी फायदा मिलेगा और अगर आपने अच्छे इन्वेस्टमेंट का चुनाव किया तो डेफिनेटली आपको रिटर्न्स भी काफी जबरदस्त मिलेंगे। इसी का मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। इलॉन मस्क जब अपने करियर के शुरुआती दिनों में थे तो उन्होंने रिसेंटली ये स्टेटमेंट भी दिया था कि उन्होंने बहुत दिनों तक इनफैक्ट अपना जो खाने का खर्च है वो दिन भर का खर्च सिर्फ एक डॉलर रखा था। जी हाँ, एक डॉलर मतलब आज की तारीख में लगभग सत्तर पचहत्तर रुपए में वो दिन भर का अपना खाना खाते थे। और इतना ही नहीं, वो जब अपने कंपनी भी वो चला रहे थे पेपैल, मेरे ख्याल से जब उन्होंने शुरुआत शुरू की थी पेपैल की, तो उस कंपनी में उनके पास एक ही कंप्यूटर था जिसको उनका ब्रदर और वो दोनों यूज करते थे। तो ऐसा कहा जाता है कि दिन में उन दोनों में से एक जो भाई है वो बेसिकली वेबसाइट पर काम करता था और रात को दोनों में से एक भाई कोडिंग करता था उसी एक कंप्यूटर पर। तो उन्होंने फ्रुगैलिटी को बहुत मेंटेन किया और डेफिनेटली आज उसी फ्रुगैलिटी के दम पर, उसी थॉट प्रोसेस के दम पर आज वो दुनिया के टॉप अमीरों में से एक माने जाते हैं। तो आप भी डेफिनेटली उस मुकाम पर एक ना एक दिन जरूर पहुंच सकते हैं। और आखिरी चीज जो कि मैं आपको कहूंगा, जो थोड़ी सी बोरिंग लग सकती है, थोड़ा सा बेसलेस लग सकती है, लेकिन इसका यकीन मानिएगा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। और ये बेसिकली है कि आपको अपने आप पर इन्वेस्ट करना चाहिए। अब इसका मतलब क्या होता है, आपको कोशिश करना चाहिए कि मैं किस तरह से अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर करूं। अगर आपको लग रहा है कि आप थोड़े बुक्स पढ़कर और स्मार्ट हो सकते हैं तो आपको अच्छे बुक्स पर निवेश करना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि यार मैं अच्छे पॉडकास्ट सुन के, अच्छे यूट्यूब चैनल सुन के, अच्छे कोर्सेज को देखकर अगर मैं थोड़ा सा स्मार्ट हो रहा हूं तो डेफिनेटली आपको उसमें निवेश करना चाहिए। आपको लग रहा है कि अगर मैं अच्छे कॉन्फ्रेंसेज अटेंड करूं, सेमिनार्स अटेंड करूं तो मेरे को थोड़ा सा नॉलेज आएगा अपने सेक्टर का, अपने इन्फॉर्मेशन का। बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन सर्टिफिकेशंस आ गए हैं, ऑनलाइन कोर्सेज आ गए हैं जो कि आपको बहुत कन्वीनियंटली आप एक्सेस कर सकते हैं उनको और आप उससे काफी कुछ सीख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स भी आ गए हैं जो कि आपको एक्चुअली जेन्युइन अच्छा इंफॉर्मेशन देते हैं और आपको काफी कुछ सीखने में मदद भी करते हैं। ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म है Financial Freedom App, जहां पर देश भर के 10 मिलियन से भी ज्यादा फैमिलीज आज आ चुके हैं और वो हर दिन सीख रहे हैं Personal Finance के बारे में, करियर बिल्डिंग के बारे में, फार्मिंग और बिजनेस के बारे में। अगर आपका भी ऐसी ख्वाहिश है कि हाँ मैं भी अपने परिवार का लाइफस्टाइल बदल बदल दूं, अपने अपने परिवार को एक अपग्रेड दे दूं, अपने आप को एक ज्यादा बेहतरीन लाइफस्टाइल दूं, तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा उसके लिए सीखना पड़ेगा। तो यहां पर अच्छी बात यह है कि आपको कोई ऐरा गैरा नत्थू खैरा आके नहीं सिखा रहा, यहां पर आपको एक्सपर्ट्स आके सिखा रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने जीरो से शुरू करते हुए आज एक ग्लोबल बिजनेस खड़ा किया है अपने गांव से काम करते हुए। अगर आप इसके बारे में सीखना चाहते हो तो प्लीज डाउनलोड करिएगा Financial Freedom App. ये एप्पल और एंड्रॉइड दोनों ही प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, टॉप कमेंट में भी मिल जाएगी। डाउनलोड करने के बाद अगर आप प्रोमो कोड में मेरा नाम लिखेंगे तो आपको मिलेगा दो हजार रुपए का स्कॉलरशिप एब्सोल्युटली फ्री।
तो इन्वेस्ट करिए अपने आप में, इन्वेस्ट करिए अपने फ्यूचर में, डेफिनेटली आपका आने वाला कल बहुत सुनहरा होगा। इसी के साथ मैं आपसे विदा लूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमको हमारे आने वाली हर एक अपडेट का पता चलता रहे। और अगर आपके कोई सवाल हैं, कोई सुझाव हैं, कोई टॉपिक सजेशन हैं, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।